मैं यहाँ पर guess कर सकता हूँ कि आप अपनी एक website बनाना चाते हैं और आपनी कहीं न कहीं से WordPress का नाम सुना है लेकिन आप exactly में नहीं जानते हैं कि WordPress है क्या Well, I am Manish and आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि actual मैं WordPress क्या है और ये कैसे काम करता है मैं WordPress के बारे मैं बताना स्टार्ट करूँ उससे पहले make sure आप इस चैनल को subscribe करना ना भूले है because इस चैनल पर मैं website designing से related बहुत ही amazing videos बनाता रहता हूँ जो कि आपको help करेंगी एक अच्छा website designer बनने में WordPress एक free open source content management system है अगर मैं simple language में समझाऊं तो WordPress एक free software है जिसका use करके आप किसी भी तरह की एक बहुत ही अच्छी website design कर सकते हो इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि अगर आपको कोई भी programming language नहीं आती है तब भी आप एक बहुत अच्छी website बना के तयार कर सकते हो अब question यहाँ पर यहाँ आता है कि what kinds of websites can WordPress make जब 2003 में WordPress आया था तब आप WordPress का use करके सरे blogging website ही बना के तयार कर सकते थे लेकिन अगर मैं आज की बात करूँ तो आज आप WordPress का use करके किसी भी तरह की website बना के तयार कर सकते हो like business website, e-commerce website, blogging website, portfolio website and many more जब Google पर आप WordPress टाइप करके सर्च करोगे तो सर्च result में सबसे पहले आपको WordPress.com देखने के लिए मिलेगा और second में आपको WordPress.org देखने को मिलेगा अब आप यहाँ पर सोच रहे होंगे कि इन दोनों में difference क्या है तो कई समय आपको बताने वाला हूँ कि WordPress.com and WordPress.org में difference क्या है अगर मैं WordPress.com की बात करूँ तो WordPress.com पर आप अपनी website बिलकुल फ्री में बना के तयार कर सकते हो इवन आपको यहाँ पर hosting भी purchase करने की जरूरत नहीं है hosting होती है जहाँ पर आप अपनी website का data store करके रखते हो लेकिन यहाँ पर कुछ downsides and limitations है लाइक यहाँ पर आप अपनी website का personal domain use नहीं कर सकते हो आपकी website का domain कुछ इस तरीके से दिखाई देगा यहाँ पर आपको बहुत ही limited disk space मिलेगा यहाँ पर आप अपनी website को monetize नहीं करा सकते हो लाइक अगर आपकी website पर बहुत ज़्यादा traffic आ रहा है तो आप ads के थुरू पैसे नहीं कमा सकते हो और सबसे बड़ा downside यहाँ पर यह है कि आप बाहर से कोई भी extra plugin और theme इंस्टॉल नहीं कर सकते हो आप उनी plugins और theme को use कर सकते हो जो wordpress.com के platform पर available है अगर मैं wordpress.org की बात करूँ तो wordpress.org को use करने के लिए आपको hosting purchase करनी पड़ेगी यहाँ पर आपको एक चीज़ ज्याद रखना है कि wordpress software बिल्कुल free है लेकिन अगर आप wordpress को install करना चाते हो तो आपको hosting की जरूरत पड़ेगी जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि hosting होती है जहाँ पर आप अपनी website का data store करके रखते हो अगर आप wordpress.org यूज करते हो तो यहाँ पर आप अपना खुद का unique domain यूज कर सकते हो यहाँ पर आपको disk space की कोई problem नहीं होती है because hosting providing company आपको बहुत disk space provide कराती है यहाँ पर आप अपनी website को monetize करा सकते हो और add run करा के बहुत सारा पैसा कमा सकते हो और यहाँ पर सबसे अच्छी बात यह है कि आप बाहर से कोई भी extra plugin और theme install कर सकते हो अब जैसे चाहे अपनी website को customize कर सकते हो यहाँ पर कोई भी limitations नहीं है अब question यहाँ पर आता है कि आप wordpress.org पर अपनी website कैसे बना के तयार कर सकते हो तो guys इसके उपर मैंने already एक वीडियो बनाई हुई है आप इस वीडियो को देखकर बहुत ही आसानी से website design करना सीख सकते है इस वीडियो की link मैंने description में दी हुई है और यहाँ पर i button पर click करके भी आप इस वीडियो को देख सकते हो That's all for today I hope guys इस वीडियो आपको पसंद आयोगी अगर इस वीडियो आपको पसंद आये है तो please वीडियो को लाइक करना ना भूले है और अगर आप एक pro level के website designer बनना चाते हैं तो इस चैनल को subscribe करना भी ना भूले है because इस चैनल पर मैं website designing से related बहुत ही amazing videos upload करता रहता हूँ जो कि आपको help करेंगी एक अच्छा website designer बनने में तो please वीडियो को like करना and चैनल को subscribe करना ना भूले है and thank you for watching